बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों आप सभी का हमारे चैनल पे, जिसका नाम मेडिकल जानकारी purpose, जहाँ पे हम देखते हैं दवाइयों के रिव्यू बिना किसी स्पॉन्सर के। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं derma का एक ऐसा प्रोडक्ट है जो कि बहुत ही ज़्यादा फेमस है, kojic acid serum face serum के नाम से ये आपको मार्केट में मिल जाएगा। इसके बारे में हम सब कुछ जानेंगे, किसे किसे लगाना चाहिए, किसे नहीं लगाना चाहिए, किस तरीके से इसे अप्लाई करेंगे तो आपको बढ़िया रिजल्ट मिलेगा। सारी बातें इस वीडियो में बात करेंगे, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। चलिए बात कर लेते हैं कि kojic Acid होता क्या है, ये पाया कहाँ जाता है, इसका नाम kojic Acid क्यों है। सबसे पहली बात, kojic Acid जो होता है अलग अलग फंगी से पाया जाता है, यानी कवक से, और ये फर्मेंटेड राइस वाटर से भी पाया जाता है, वहाँ से भी ये प्राप्त होता है। और ये एस्परजिलस ओरिजा नाम का एक फंगी होता है, कवक होता है, वहाँ से भी पाया जाता है, जिसे जापान में कोजी कहते हैं, इसलिए इसका नाम kojic Acid पड़ा। इसके खूबियों के बारे में बात करें, काफ़ी ज़्यादा चर्चे में रहता है, derma को का ये प्रोडक्ट है और काफ़ी ज़्यादा फेमस है, बहुत सारे लोग इसे इस्तेमाल करते हैं, काफ़ी ज़्यादा यूट्यूबर्स भी इसे इस्तेमाल करके अपना रिव्यू दे चुके हैं। तो मैंने सोचा क्यों ना मैं आपको लोगों को भी बताती हूँ, उसका रिव्यू देती हूँ। इसे मैं भी इस्तेमाल कर रही हूँ, बहुत ही बढ़िया प्रोडक्ट है। अभी मुझे ज़्यादा दिन इस्तेमाल करे नहीं हुआ है, लगभग पंद्रह दिन हुए हैं। पंद्रह दिन के एक्सपीरियंस में मैं आपको बताऊँगी कि इसका कैसा रिजल्ट आया है। जापान के जितने भी स्किन केयर प्रोडक्ट होते हैं काफ़ी ज़्यादा फेमस होते हैं, क्योंकि इनमें बहुत ज़्यादा खूबियाँ होती हैं। आपने जापान के लोगों को देखा होगा, काफ़ी ज़्यादा एज हो जाने के बाद भी वो उनका चेहरा जो है चमकता रहता है। सो इस वजह से जापान के जो स्किन केयर प्रोडक्ट होते हैं काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद होते हैं। तो इसके बारे में बात कर लेंगे। ये आपको कहाँ कहाँ मिल जाएगा, आपको अमेज़ॉन वेबसाइट पे मिल जाएगी और नायका पे मिल जाएगा, फ्लिपकार्ट पे मिल जाएगा, और इसकी खुद के वेबसाइट derma को के भी से भी वहाँ पे वहाँ से भी आप प्राप्त कर सकते हैं। और इसका जो प्राइस होता है, अमेज़ॉन प्राइस होता है इसका टू एट्टी यानी दो सौ अट्ठारह रुपये। आप किसी भी ऐसे वेबसाइट से आप अगर आप ऑर्डर करेंगे तो आपको थोड़ा बहुत छूट मिल जाएगी। बात कर लेते हैं इनके बेनिफिट्स के बारे में, इसमें खूबियों के बारे में बात कर लेते हैं। तो इसमें खूबियाँ एक नहीं अनेक खूबियाँ हैं। इसमें कहा जाता है कि एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टी पाई जाती है, एंटी बैक्टीरियल प्रॉपर्टी पाई जाती है, और ये स्किन टेक्सचर को साफ़ करता है। कई लोग कहते हैं गोरा करता है, बट गोरा नहीं करता है, आपकी स्किन को ये साफ़ करता है, जैसे कि मैंने खुद एक्सपीरियंस किया है। और अगर आपको टैनिंग हो गई हो तो वहाँ पे भी ये काम करता है। आँखों के आपके साइड साइड में अगर काले धब्बे होते हैं वहाँ पे भी ये काम करता है। और आपकी जो पिंपल स्पॉट्स होते हैं, एक्ने स्कार्स होते हैं, वहाँ पे भी ये काफ़ी हद तक काम करता है। बहुत ही ज़्यादा बढ़िया रिजल्ट देता है। उनके जो स्पॉट्स वगैरह होते हैं उनको फेड कर देता है, धुंधला कर देता है और आपके टेक्सचर को बढ़िया बनाता है। यानी आपको लगने लगेगा कि आपका जो फेस है वो काफ़ी हद तक साफ़ हो गया। बात करते हैं इसकी कंपोजिशन के बारे में, तो यहाँ पे आपको टू परसेंट kojic Acid पाया जा रहा है इसमें, और वन परसेंट अल्फ़ा एर्ब्यूटिन पाया जा रहा है, और नियासिनामाइड पाया जा रहा है। आप इसे डे नाइट दोनों समय पे इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें ये सारी चीज़ें पाई जा रही हैं। इनका काम क्या होता है, kojic Acid क्या करता है, आपके जो किसी भी स्पॉट्स को, आपके चेहरे पे धब्बे पे उनको हल्का करता है, आपके टेक्सचर को ब्राइट करता है, तो इस तरीके से काम करता है। और जो वन परसेंट अल्फा आर्ब्यूटिन है, ये इसका काम क्या होता है, यही काम इसका भी होता है कि आपके स्पॉट्स को हल्का करता है। किसी भी तरीके के स्पॉट्स हो, स्कार्स हो, उनको आप उनको हल्का करके वहाँ पे आपको स्किन को साफ करता है, ब्राइट करता है। तो ये सारे इनके काम हो जाते हैं। इसमें नाइसिनामाइड भी पाया जा रहा है। चलिए बात करते हैं इसकी यूजेस के बारे में। तो इसका जो इस्तेमाल होता है, अगर आप दिन में भी लगा रहे हैं या फिर रात में ही लगा रहे हैं, आप कभी भी इस्तेमाल कर सकते हैं। डे नाइट दोनों समय आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। और किस तरीके से इस्तेमाल करना है, आपको इसे अपने हाथों पे लेना है, तीन चार बूंद लेना है और अच्छे से फेस पर अप्लाई कर लेना है। बहुत देर तक मसाज बिल्कुल भी नहीं करना है, थोड़ा सा हल्का सा मसाज करके अपने फेस को ऐसे छोड़ देना है। तो इस तरीके से अगर आप इस्तेमाल करेंगे तो काफ़ी बढ़िया आपको लगेगा, बढ़िया रिजल्ट आ रहा है, आपके टेक्सचर में सुधार आ रहा है, आपके फेस स्किन के टेक्सचर में काफ़ी बढ़िया सुधार आ रहा है। बात करते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में। तो इसका ऐसा कोई साइड इफ़ेक्ट तो देखा नहीं गया है, बट अगर इसके कंपोजिशन में कोई चीज़ जो पाया जा रहा है उससे आपको एलर्जी वगैरह है तो पहले से ही जान लें, उसे इस्तेमाल ना करें। अगर आप कर लिए उसके बाद आपको खुजलाहट हो रही है और फिर आपके चेहरे पर लाल धब्बे पड़ जा रहे हैं तो इसे इस्तेमाल बिल्कुल भी ना करें। और वैसे भी कोई भी दवा अगर आप इस्तेमाल कर रहे हैं, कोई भी चीज़ इस्तेमाल कर रहे हैं तो अपने डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें, उसके बाद इस्तेमाल करें, वरना आपके लिए हार्मफुल हो सकता है। तो यही था आज का वीडियो। I hope आपको वीडियो पसंद आया हो। वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें। चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब करके अपना प्यार जरूर दिखाएं। यहाँ पे आपको इसी तरीके से वीडियो देखने को मिलेंगी, आपको जानकारियाँ मिलेंगी। सो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी नेक्स्ट मेडिसिन की रिव्यू के साथ। तब तक अपना ख्याल रखें जो कि बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। Bye bye.